हेलो स्टूडेंट्स, हमें आज PHARMACOGNOSY Unit-5 का टॉपिक पढ़ना है केसीन। केसीन जो है ये एक तरीके का प्रोटीन होता है, ये मिल्क प्रोटीन होता है जो कि यूजली आपका जो मिल्क होता है, काऊ या बफेलो मिल्क होता है, उससे एक्सट्रैक्ट किया जाता है नेचुरल वे में। आगे हम ये भी पढ़ेंगे कि सिंथेटिक वे भी होता है केसीन को प्रोड्यूस करने का, लेकिन नेचुरली जो प्रोटीन होता है उसे मिल्क से प्रोड्यूस करके एक्सट्रैक्ट किया जाता है। जो ग्लोब्यूल्स होते हैं केसीन में वो स्ट्रक्चर्ड होते हैं और वो मिसल फॉर्मेशन करते हैं। मिसल फॉर्मेशन का मतलब आपने देखा होगा कि वो गोल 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 जो छोटे छोटे प्रोटीन्स के मॉलिक्यूल होते हैं वो आपस में कलेक्ट होकर एक्यूमुलेट हो जाते हैं और एक ग्रुप के जैसा बना लेते हैं। यही ग्लोब्यूल जो होते हैं ये मिल्क के वाइट कलर के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। और जो अलग स्पीशीज़ टू स्पीशीज़ है, मतलब हर प्रजाति का जो मिल्क होता है, जैसे कि अगर आप काऊ का मिल्क लोगे, आप बफेलो का मिल्क लोगे, आप गोट का मिल्क लोगे, तो सबके मिल्क में जो प्रोटीन कंटेंट है आपका वो अलग-अलग होता है, डिपेंडिंग अपॉन कि वो कौन सी स्पीशीज़ से आ रहा है। बायोलॉजिकल सोर्स में जो केसीन है उसका जो बायोलॉजिकल सोर्स है वो फॉस्फोप्रोटीन होता है जो कि मिल्क में पाया जाता है। थ्री परसेंट ये मिल्क का कॉन्स्टिट्यूएंट फॉर्म करता है और इसमें अप्रॉक्सीमेटली एट्टी परसेंट तक टोटल मिल्क प्रोटीन का कंटेंट होता है। दो तरीके के केसीन मार्केट में अवेलेबल है, एक होता है एसिड केसीन, एक होता है रेनेट केसीन। जो एसिड केसीन होता है इसमें जो वार्म मिल्क होता है, मतलब जो दूध होता है पहले उसे गुनगुना कर लेते हैं और उसके बाद उसमें डाइल्यूट एसिड डाल देते हैं, तो जो वे होता है वो अलग सेपरेट हो जाता है और जो कर्ड निकलता है उस कर्ड को निकाल के कई बार वॉश करके पल्वराइज़ कर लेते हैं, यानी कि एक तरीके से दूध को फाड़ लेते हैं एसिड डाल के, नींबू का रस डाल दिया या फिर नॉर्मल आपका फिटकरी या एलम डाल के, और उसके बाद उसका जो कर्ड पार्ट है उसे अलग कर लेते हैं। और वे मतलब आपने देखा होगा जब दूध फट जाता है तो दूध में एक पानी पानी वाला पार्ट हो जाता है और एक होता है जिसमें लम्प्स लम्प्स होते हैं, तो वो लम्प वाले पार्ट को अलग कर लेते हैं, वो हमारा केसीन बन जाता है, और जो आपका पानी पानी वाला पार्ट होता है वो क्या बन जाता है, वो वे प्रोटीन बन जाता है। दूसरा होता है आपका rennet protein, rennet casein. Rennet casein में क्या होता है, इसमें भी दूध को गुनगुना कर लेते हैं और इसमें एंजाइम डालते हैं। ये एंजाइम क्या करता है, ये एंजाइम भी यही काम करता है कि आपके प्रोटीन को यानी कि आपके केसीन पार्ट को अलग कर देता है और आपके वे पार्ट को अलग कर देता है। तो बेसिक डिफरेंस क्या है एसिड और केसीन में और रेनेट केसीन में। एसिड केसीन में किसी डाइल्यूट एसिड का यूज़ करते हैं, जबकि रेनेट केसीन में एंजाइम का यूज़ करते हैं। जोग्राफिकल सोर्स अगर हम देखें तो जो केसीन है इसका जो कमर्शियल प्रोडक्शन है वो न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया और इंडिया में काफ़ी हाई लेवल पे होता है। डिस्क्रिप्शन में जो आपका केसीन होता है वो वाइट या स्लाइटली येलो कलर का होता है, ये टेस्टलेस होता है, ओडरलेस होता है और अमॉर्फस सॉलिड होता है। अमॉर्फस सॉलिड का क्या मतलब है कि इस सॉलिड का अपना कोई स्ट्रक्चर नहीं होता है स्पेसिफिक। हाइग्रोस्कोपिक होता है, हाइग्रोस्कोपिक मतलब ये एटमॉस्फेयर से मॉइस्चर को एब्जॉर्ब कर सकता है, नमी को अपने अंदर खींच के ये सॉफ्ट या मॉइस्चरस हो सकता है। इसके अलावा ये स्टेबल होता है जब ये ड्राई होता है और जैसे ही ये मॉइस्चर सोखेगा वैसे ही ये क्या हो जाएगा, इसकी क्वालिटी डिटोरिएट होने लग जाएगी, इसमें स्पॉइलेज आ जाएगा और इसके अलावा इस पर बैक्टीरियल या फंगल कंटामिनेशन या ग्रोथ भी आ सकती है। जो आपका केसिन प्रोटीन होता है वो वाटर इनसॉल्युबल होता है, लेकिन ये डाइल्यूट एल्कली में मतलब ऐसे एल्कलीज जो कि डाइल्यूटेड फॉर्म में होते हैं, बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एल्कली नहीं होते हैं, या फिर कॉन्सेंट्रेटेड जो एसिड होते हैं, इनमें ईजिली सॉल्युबलाइज हो सकता है और प्रेसिपिटेट फॉर्म करता है ये डाइल्यूट एसिड सोल्यूशन में। जो केसिन कंटेंट ऑफ मिल्क है वो 80 परसेंट मिल्क प्रोटीन बनाता है और जो आपका प्रिंसिपली केसिन होता है ये चार तरीके के फ्रैक्शन में डिवाइडेड होता है। पहला होता है आपका अल्फ़ा एस वन, दूसरा होता है आपका अल्फ़ा एस टू, तीसरा होता है आपका बीटा केसिन और फोर्थ होता है आपका कप्पा केसिन। तो जो डिस्टिंग्विशिंग प्रॉपर्टी है इन चारों तरीके की केसिन में वो ये है कि ये जो केसिन्स होते हैं ये लो पीएच पे या फिर आ, मतलब ऐसा मान लीजिए कि पीएच 4.6 के अराउंड इनसॉल्युबल होते हैं या फिर स्पेरिंगली सॉल्युबल होते हैं या एकदम मिनिमल सॉल्युबिलिटी होती है इनकी। जो ग्रुप्स हैं हमने ऊपर चार पढ़े, alpha S one, alpha S two, beta casein और कप्पा केसिन। इसमें इनके ऊपर जो डिफरेंसेस है वो बेसिकली दो फैक्टर पे बेस होते हैं, एक कि इनके ऊपर चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन कैसा है और दूसरा कि ये कैल्शियम के तरफ कितना सेंसिटिव है, मतलब जब इनको कैल्शियम में, जब कैल्शियम इनमें ऐड किया जाता है तो क्या ये प्रेसिपिटेट फॉर्म करेंगे या क्या प्रेसिपिटेट नहीं फॉर्म करेंगे। पहला है आपका अल्फ़ा एस वन केसिन, इसका मॉलिक्यूलर वेट होता है ट्वेंटी थ्री थाउजेंड, इसमें one ninety nine amino acid के रेसिड्यूज़ होते हैं जिसमें कि सेवनटीन प्रोलीन रेसिड्यूज़ होते हैं। ये जो ये आपका अल्फ़ा एस वन होता है इसमें दो हाइड्रोफोबिक रीजन होते हैं और इसमें प्रोलीन रेसिड्यू होता है। ये बहुत लो लेवल ऑफ कैल्शियम से प्रेसिपिटेट ईजिली किया जा सकता है, it can be precipitated at very low level of calcium. जो दूसरा आपका होता है वो होता है आपका अल्फ़ा एस टू केसिन, इसका मॉलिक्यूलर वेट ट्वेंटी फाइव थाउजेंड होता है, इसमें two hundred seven amino acid के रेसिड्यूज होते हैं जिसमें कि टेन आपके प्रोलीन होते हैं। इसमें जो आपका नेगेटिव चार्ज होता है वो एन टर्मिनल की तरफ होता है और पॉजिटिव चार्ज जो होता है वो सी टर्मिनल की तरफ होता है। आपने पढ़ा होगा कि जो अमीनो एसिड होते हैं या अमीनो एसिड की चेन होती है उसमें एक एन टर्मिनल होता है और एक पी सी टर्मिनल होता है। एन मतलब जो आपका अमोनिया टर्मिनल होता है और सी मतलब जो आपका कार्बोक्सिलिक एसिड का टर्मिनल होता है। तो जो आपका केसिन प्रोटीन है आपका अल्फ़ा एस टू केसिन होता है, इसमें एन टर्मिनल की तरफ आपका नेगेटिव चार्ज ज़्यादा एक्यूमुलेटेड होता है और सी टर्मिनल की तरफ पॉजिटिव चार्ज होता है। ये जो है ये भी बहुत लो लेवल ऑफ कैल्शियम की हेल्प से प्रेसिपिटेट ईजिली किया जा सकता है।
थर्ड है आपका बीटा केसिन। बीटा केसिन में जो मॉलिक्यूलर वेट होता है वो ट्वेंटी फोर थाउज़ेंड होता है। इसमें टू हंड्रेड नाइन रेसिड्यूज़ होते हैं, जिसमें कि थर्टी फाइव प्रोलीन रेसिड्यू होते हैं। इसमें जो आपका एन टर्मिनल रीजन होता है वो हाईली चार्ज्ड होता है और आपका जो सी टर्मिनल रीजन होता है वो हाइड्रोफोबिक नेचर का होता है। ये बहुत ही एम्फीफिलिक प्रोटीन होता है, ये डिटर्जेंट मॉलिक्यूल की तरह एक्ट करता है। इसमें सेल्फ एसोसिएशन टेम्परेचर डिपेंडेंट होता है, यानी कि ये 20 डिग्री सेल्सियस के आसपास एक लार्ज पॉलीमर फॉर्म कर सकता है, लेकिन 4 डिग्री के लो टेम्परेचर पे नहीं फॉर्म कर सकता है। ये less sensitive to calcium precipitation होता है, मतलब इसमें ईजिली प्रेसिपिटेशन नहीं हो पाता है, इवन आप कैल्शियम की ज़्यादा क्वांटिटी भी ऐड करो तो भी। फोर्थ क्या होता है आपका कप्पा केसिन होता है। कप्पा केसिन का जो मॉलिक्यूलर वेट है वो नाइनटीन थाउजेंड है। इसमें वन सिक्सटी नाइन रेसिड्यूज़ होते हैं, जिसमें कि ट्वेंटी प्रोलीन के रेसिड्यू होते हैं। ये बहुत रेजिस्टेंट होता है कैल्शियम प्रेसिपिटेशन को, और इसी वजह से ये जो होता है ये स्टेबलाइज मतलब काफ़ी स्टेबल होता है, यानी कि आप कैल्शियम कितना भी ऐड करते रहो इसका जो प्रोटीन है वो बिल्कुल भी आपका प्रेसिपिटेट नहीं होगा। अच्छा, इसके बाद हम अगर केमिस्ट्री ऑफ केसिन की बात करें तो जो केसिन है वो एक फॉस्फोप्रोटीन है, जिसमें 0.85 परसेंट फॉस्फोरस होता है और 0.75 परसेंट सल्फर होता है। जो पंद्रह अमीनो एसिड इसमें कर, मतलब होते हैं वो एसेंशियल अमीनो एसिड होते हैं और इसका मॉलिक्यूलर वेट सेवेंटी फाइव थाउजेंड से लेकर के थ्री लाख सेवेंटी थाउजेंड के बीच में हो सकता है। इसका आइसो इलेक्ट्रिक पॉइंट फोर पॉइंट seven होता है और इसमें नाइट्रोजन कंटेंट फिफ्टीन से सिक्सटीन परसेंट होता है। जो केसिन है इसे 25 डिग्री के टेम्परेचर पे स्टोर करते हैं और इसमें रिलेटिव ह्यूमिडिटी 85 परसेंट से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। टेस्ट की अगर हम बात करें तो केसिन को टेस्ट करने के लिए बाईयूरेट टेस्ट, निनहाइड्रिन टेस्ट या फिर ज़ैंथोप्रोटीन टेस्ट, इन तीन टेस्ट की मदद ली जाती है। स्टैंडर्ड्स की अगर हम बात करें तो जो वो स्टैंडर्ड आपका केसिन है उसमें not more than six percent का ड्राई वेट लॉस होना चाहिए, sulphate ash content more than one point five percent नहीं होना चाहिए, स्पेसिफिक ग्रेविटी 1.25 से 1.31 होनी चाहिए। यूजेज में बात करें तो आपने देखा होगा सबसे बेसिक यूज़ तो है कि जो लोग जिम बहुत जाते हैं या फिर जो लोग बहुत ज़्यादा प्रोटीनेशियस डाइट या कीटो डाइट पे रहते हैं वो केसिन प्रोटीन को काफ़ी कंज्यूम करते हैं। ये एक डाइटरी सप्लीमेंट की तरह काम करता है। इसके अलावा जो इंडस्ट्रीज़ होती है उसमें टेक्सटाइल या पेपर या टेक्सटाइल इंडस्ट्री में इसे एडहेसिव की तरह यूज़ करते हैं। आपके मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री में ये बाइंडर की तरह यूज़ होती है, प्रोटेक्टिव कोटिंग के लिए, प्लास्टिक के लिए, फैब्रिक, फूड एडिटिव वगैरह के लिए। और इसके अलावा जो केसिन होता है उसको मेडिसिन में, डाइटरी सप्लीमेंट में, कॉस्मेटिक वगैरह में भी यूज़ करते हैं।
माइनर एप्लीकेशन की बात करें तो इसको यूज़ करते हैं टेक्सटाइल प्रिंटिंग में, इसके अलावा इंसेक्टिसाइड स्प्रे में, इमल्सीफाइंग एजेंट की तरह और और भी इसके काफ़ी सारे यूजेज होते हैं। जो इसकी एक अट्रैक्टिव प्रॉपर्टी होती है केसिन की, कि ये क्या करता है, ये पेट में जाके ब्लड क्लॉट या फिर जेल टाइप का फॉर्मेशन कर लेता है और जिसकी वजह से ये ज़्यादा समय तक हमारे स्टमक में रह सकता है और इस वजह से ये न्यूट्रिएंट एफिशिएंट हो जाता है काफ़ी। इसका क्या मतलब है कि जब आप केसिन डाइट लेना शुरू करेंगे तो आप थोड़ा सा केसिन कंज्यूम करेंगे और वो केसिन बहुत ज़्यादा समय तक आपको भूख नहीं लगने देगा, ठीक है। तो ये इसके सारे यूजेज हो गए। ये नीचे आपके पंद्रह क्वेश्चन दिए हुए हैं, इन पंद्रह क्वेश्चन का आंसर लिख के आपको सबमिट करना है। पिछले साल केसिन पे कोई भी क्वेश्चन नहीं आया था, इसलिए वो यहाँ पे इंक्लूडेड नहीं है। Thank you students.